Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को बिहार यूपी में Holy के त्यौहार पर ज़्यादातर बनाया जाने वाला रस वाला पुआ बनाकर दिखाएंगे। हालांकि ये पुआ सूखा भी बनाया जाता है, लेकिन मैं सूखा पुआ बनाने का बाद इसको रस में डालूंगी, जिससे कि और भी ये रसीला हो जाए और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा और टेस्टी बन जाए। चलिए इसके लिए क्या-क्या ingredients का ज़रूरत है और कैसे बनाया जाता है वो देख लिया जाए। पहले तो मैं चाशनी बनाकर रख लूँगी। दो कप चीनी और उसके साथ तीन कप पानी मिलाकर मैं थोड़ा बॉईल करके चाशनी बना के रख लूँगी। चाशनी ज़्यादा पतला भी नहीं होगा, ज़्यादा मोटा भी नहीं होगा, थोड़ा मीडियम चाशनी बना के रख लेना है। पुआ बनाने के लिए मैं दो कप मेज़रमेंट करके सूजी ले ली। अब इस सूजी को एक बड़ा सा बर्तन में लेके उसमें दो गिलास जैसा पानी मैं डाल दी और करीब पाँच छः घंटा उसे फूलने के लिए छोड़ दी। देखिए कितना सुंदर सूजी मेरा फूल गया है। अब इसी सूजी पानी का जो घोल है उसमें मैं डालूंगी एक कप चीनी, एक कप गेहूं का आटा और एक कप मैदा। करीब नौ मैं इलायची रख ली, इसका दाना निकाल कर कूट के उसका पाउडर मैं इसी में डाल दूंगी। और तीन चम्मच जैसा मैं बड़ा सौंफ रख ली, इसे मैं डालूंगी। इसका स्वाद पुआ में बड़ी अच्छा लगता है। पहले मैं मैदा डाल दी घोल के अंदर। सभी ingredients मैं धीरे धीरे डाल दे रही हूँ। ये देखिए गेहूं का आटा है, इसे भी मैं डाल दी और थोड़ा थोड़ा चला के मिक्स कर ले रही हूँ। और ये है इलायची का दाना जो मैं कूट के रखी थी, उसे भी डाल दी। ये है सौंफ, बड़ा दाना वाला सौंफ, ये भी डाल दी।
एक कटोरी में मैं दूध ले ली हूँ, फुल क्रीम दूध, थोड़ा गाढ़ा करके रखी हूँ ये दूध। जितना ज़रूरत होगा बैटर में डाल दूँगी।
दूध को एक बार में नहीं डालना है, उसे धीरे धीरे डालना है। जितना कंसिस्टेंसी देख के उसके अंदर दूध डाल के
मिक्स करना है।
अब मैं इस मिश्रण के अंदर चीनी जितना रखी थी उसमें डाल दी।
पुआ के अंदर जो मेन ingredients डाला जाता है वो है देसी पका हुआ केला। अब मैं इसी देसी केला का सात ठो लेकर उसे छीलकर एक बर्तन में रख ली। अब इसे खूब अच्छे से हाथ के ज़रिए मैश करना होगा। देखिए खूब अच्छे से मैश करना है, जैसे कोई ज़्यादा लम्स बड़ा बड़ा ना रहे।
अब पुआ का बैटर के अंदर जितना मैं मैश करके केला रखी थी उसे डालकर, अब चम्मच से नहीं हो पाएगा, अब हाथ से ही इसके मैश करना है, पुआ के अंदर मिलाना है। खूब अच्छे से चारों तरफ से हाथ से मिला देना है पुआ का बैटर को, जैसे केला चारों तरफ फैल जाए। और पुआ का बैटर पतला नहीं होता है, मोटा ही रहता है। और इसको खूब अच्छे से फेंट लेना होता है पुआ बनाने से पहले।
पुआ को थोड़ा और स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं गरी ले ली हूँ। इसका आधा गरी मैं देखिए एकदम छोटा-छोटा काट कर रख दी हूँ बारीक। किशमिश भी डालूंगी इसके लिए, करीब तीन बड़े चम्मच जैसा किशमिश में रख ली। अब जितना भी गरी का टुकड़ा है और किशमिश उसको डाल के खूब अच्छे से मिक्स कर दूंगी मैं बैटर के अंदर।
पुआ का बैटर में सभी ingredients एकदम घुल मिल गया है और एकदम अच्छे से मिक्स भी हो गया है। पुआ का बैटर हम लोग का एकदम तैयार हो गया है। अब चलिए चलते हैं पुआ बनाने। पुआ को डीप फ्राई करना है, इसलिए मैं फ्राइंग पैन गैस पर चढ़ाकर ऑन कर दी और उसमें करीब दो कप जैसा सफ़ेद तेल में डाल के गरम की। पुआ का जो तेल है वो बहुत ज़्यादा पहले गरम कर लेना है, एकदम फुल आंच में। उसके बाद फ्लेम को एकदम धीरे कर लेना है। पुआ को बैटर को पुआ बनाने से पहले एक बार ज़रूर मिक्स कर लेना चाहिए। देखिए मैं एक कलछुल पुआ का बैटर लेकर धीरे से डाल दी फ्राइंग पैन में। इसी तरह से डालना है। तीन पुआ एक बार इस फ्राइंग पैन में हो जाएगा। देखिए पुआ एक मिनट बाद मैं उलट दे रही हूँ। पुआ होने में थोड़ा समय लगता है, बहुत धीरे धीरे धीमा आंच में होता है ना, इसीलिए थोड़ा टाइम लगता है। और पुआ देखिए कितना बढ़िया फूल गया है। इतना बढ़िया फूलना पुआ का बहुत ज़रूरी होता है, जैसे कि अंदर थोड़ा सा स्टीम चला जाए और अंदर खूब अच्छे से सिक जाए, फ्राई हो जाए।
देखिए पाँच मिनट हो गया है, बहुत धीमा आग में पुआ होता है, इसलिए थोड़ा समय लगता है। और पुआ मेरा एकदम लाल हो गया है। अब मैं देखिए एक छोलनी और एक छन्नी के ज़रिए इसका तेल जितना है उसे निकाल ले रही हूँ। तेल खाना सेहत के लिए हानिकारक है, इसीलिए मैं जितना कोशिश करती हूँ तेल इसमें से निकल जाए। क्योंकि पुआ मेरा रस वाला बनेगा, इसीलिए मैं रस को ठंडा करके एक बड़ा बर्तन में बगल में रख ली हूँ। अब मैं हर एक पुआ को गर्मा गर्म निकालने के बाद इसी रस के अंदर डाल दूँगी। गर्मा गर्म रस के अंदर डालने से क्या होगा, एकदम जलेबी जैसा इसके अंदर सब रस घुस जाएगा और खाने में एकदम कुरकुर लगेगा, जैसा गर्मा गर्म जलेबी खाते वक्त कुरकुर लगता है, ठीक उसी तरह। देखिए और तीन पुआ मेरा बन गया है। अब मैं इस तीन पुआ को उतार कर फिर रस में डाल दूंगी। ओके फ्रेंड्स, आज मैं यही विदा ले रही हूँ। उम्मीद है कि आप लोगों को खूब अच्छा रसीला पुआ, कुरकुरा पुआ, स्वादिष्ट पुआ कैसे बनाया जाता है वो समझ में आ गया है। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आप लोगों को कोई भी कमेंट अगर करना हो इस विषय पर आप कर सकते हैं, मैं इसका रिप्लाई दे दूंगी। और एक बात फ्रेंड्स, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिएगा, जैसे मेरा हर वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन के साथ सबसे पहले पहुंचे।